क्या आप भी प्राइवेट या सरकारी नौकरी करते हैं तो खुश हो जाएं, क्योंकि EPFO अब आपको पचास हजार रुपए का बोनस देगा। जी हां, नौकरी पेशा वाले लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी आई है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने एक बड़ा ऐलान किया है, जिसमें अगर व्यक्ति कुछ शर्तों को फॉलो कर लेता है तो उसे पचास हजार रुपए का बोनस दिया जाएगा। बता दें कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि EPFO भारत में कर्मचारियों के वित्तीय भविष्य को सुरक्षित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह ग्राहक को एक व्यवस्थित रिटायरमेंट सेविंग स्कीम प्रदान करता है, जो नौकरी के बाद वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित करता है। लेकिन EPFO के कुछ नियम ऐसे हैं जिनके बारे में सब्सक्राइबर्स को शायद ही पता हो। इन नियमों में से एक लॉयल्टी कम लाइफ बेनिफिट्स है। इसमें कर्मचारी को पचास हजार रुपए तक का सीधा फायदा मिलता है, लेकिन इसकी एक शर्त है। अब वो शर्त क्या है, आइए जानते हैं हमारे इस खास रिपोर्ट में। पचास हजार रुपए तक का सीधा फायदा उठाने की जो शर्त है वो ये है कि नौकरी बदलते समय उसी EPFO खाते में योगदान जारी रखना होगा। जी हां, सभी PF खातेधारकों को सलाह दी जाती है कि वे नौकरी बदलने के बाद भी उसी EPF खाते में योगदान जारी रखें। इससे उन्हें लगातार 20 वर्षों तक एक ही खाते में योगदान करने के बाद लॉयल्टी कम लाइफ बेनिफिट्स लाभ प्राप्त करने का मौका मिलेगा। बता दें कि कुछ ही समय पहले सीबीडीटी ने उन खाता धारकों को लॉयल्टी कम लाइफ लाभ देने की सिफारिश की थी, जिन्होंने 20 वर्षों तक अपने EPF खाते में लगातार योगदान दिया है। अब केंद्र सरकार ने इस कार्यक्रम को मंजूरी दे दी है। अब जिन सब्सक्राइबर्स ने 20 साल तक नियमित योगदान किया है, उन्हें पचास हजार रुपए का अतिरिक्त फायदा मिलेगा। लॉयल्टी कम लाइफ लाभ के तहत पाँच हजार रुपए तक के मूल वेतन वाले लोगों को तीस हजार रुपए का लाभ मिलता है। वहीं जिनका मूल वेतन पाँच हजार एक रुपए से दस हजार रुपए के बीच है, उन्हें चालीस हजार रुपए का लाभ मिलेगा। और यदि मूल वेतन दस हजार रुपए से अधिक है तो उन्हें पचास हजार रुपए का लाभ दिया जाएगा। EPFO के इस बेनिफिट्स पर आपकी क्या राय है, कमेंट। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।